हेलो साथियों, नमस्कार। मैं आशीष कुमार आपके अपने प्यारे से YouTube channel sunrise coaching centre में आप सभी लोग का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, आज आप लोगों के बीच में मैं विज्ञान साइंस का एक और टॉपिक लेके आया हूं। जैसा कि आपको पता है कि साइंस में मैं पिछले तीन पार्ट में तीन तरह के वीडियो अपलोड कर चुका हूं, जिसमें पहला था विज्ञान का परिचय, वो मैं करा दिया हूं। फिर दूसरा बात है कि राशि था, सदिश राशि अदिश राशि किसे कहते हैं, उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना दिया हूं। और तीसरा था एसआई यूनिट, एसआई मात्रक क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं, ये सभी का वीडियो मैं बना चुका हूं। अब आज आप लोगों को गति के बारे में पढ़ाऊंगा। जो एक गति होता है उसके बारे में बताऊंगा कि गति आखिर क्या है, इसके अंतर्गत कौन-कौन से पार्ट आते हैं, इसमें कौन-कौन सा हिस्सा होता है। खास करके दोस्तों ये टॉपिक ये चैप्टर है वो कंपटीशन के फील्ड में फ़ायदा होता ही होता है। उसके साथ-साथ अगर कोई स्टूडेंट एट नाइन टेंथ में है और वो टेंथ का एग्ज़ाम देने वाले हैं, चाहे तो नाइन्थ में पढ़ रहे हैं, उनके लिए ये काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। उनको बताया जाएगा इसमें कि गति क्या होता है, चाल क्या होता है, विस्थापन क्या होता है, इस तरह के सारी जानकारी आज आपको मिलेगा। अब बिल्कुल समझा दिया जाएगा, रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल आपके दिमाग में फिट कर दूंगा। बस वीडियो में देखें और पूरा याद समझने समझ लीजिएगा, बस उतना में क्लियर हो जाएगा। तो साथियों, अभी आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि उनको भी ये वीडियो का लाभ मिल सके। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मैं एजुकेशनल वीडियो के साथ साथ मोटिवेशनल वीडियो और रेलवे संबंधी वीडियो लेके आते रहता हूं। लोगों के लिए एक साइंस का टॉपिक लेके आया हूं, जो आज मैं आपको बताऊंगा गति के बारे में। और साथियों, अगर ये part 1, part 2, part 3 नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से आप जाके देख सकते हैं। और या तो प्लेलिस्ट में विज्ञान का जो एक फोल्डर है उसको आप सर्च करके देख सकते हैं। तो चलिए साथ ही शुरू करते हैं आज का। तो जैसा कि आप जानते हैं कि विज्ञान में आज आपको गति, मोशन बता रहा हूँ, मोशन। तो साथियों मोशन अब आता है कि कहता किसको है, गति कहता किसको है। तो कहा गया यदि किसी वस्तु की स्थिति किसी स्थिर वस्तु के सापेक्ष समय के साथ बदलती रहती है उसे गति कहते हैं। ध्यान से देखिएगा, कह रहा है कि यदि किसी वस्तु की स्थिति किसी स्थिर वस्तु के सापेक्ष समय के साथ बदलते रहते हैं उसे गति कहते हैं। देखिए कह रहा है कि यदि किसी वस्तु की स्थिति समय के साथ, समय के साथ स्थिर वस्तु के सापेक्ष अपनी दिशा बदलते रहती है उसे गति कहते हैं। ध्यान से समझिएगा कि मान लीजिए कि कोई वस्तु है, ये इसमें गति तब होगा जब सापेक्ष मतलब उसके सामने में कोई वस्तु है उसके स्थिति के अनुकूल इसकी दिशा चेंज होते रह, रहती है, उसे क्या कहते हैं, गति कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपका ट्रेन, हर लोग ट्रेन में सफ़र किए होंगे, तो पटरी के किनारे बहुत सारे पोल, खंभे और किनारे किनारे पेड़ पौधे देखते होंगे। तो देखते होंगे कि जो कह रहा है कि किसी स्थिर वस्तु, तो पोल, खंभा और आपका पेड़ पौधा क्या है, स्थिर वस्तु है। तो कह रहा है कि उसके सापेक्ष मतलब उसके सामने में समय के साथ बदलते रहता है। जैसे मान लीजिए कि ये ट्रेन गुजर रही है, ये यहाँ पे खंभा है, तो ये समय के साथ क्या करेगा, इसको पार करेगा, तो ये स्थिर वस्तु वहीं पर आ जाएगा, लेकिन ट्रेन का स्थिति क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, जिससे क्या कहेंगे, वो उसे गति कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, गति कहते हैं। कि स्थिर वस्तु के सापेक्ष समय के साथ बदलते रहते उसे गति कहते हैं। जैसे बताए ही कि चलती हुई ट्रेन के पटरी के किनारे पोल और पेड़ पौधे लगे होते हैं, जो स्थिर है, लेकिन ट्रेन क्या है, वो चल रहा है, दिशा समय के साथ वह बदल रहा है, उसे क्या कहते हैं, गति कहते हैं। अब ध्यान से देखिएगा कि अब दूसरा है दूरी, डिस्टेंस। दूरी किसे कहते हैं, तो ध्यान से देखिए, कह रहा है कि वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय की गई रास्ता की संपूर्ण लंबाई को दूरी कहते हैं। देखिए क्या कह रहा है कि वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय की गई रास्ता की संपूर्ण लंबाई को दूरी कहते हैं। मतलब कह रहा है किसी वस्तु के द्वारा किसी समय अंतराल के साथ तय की गई दूरी। जैसे मान लीजिए कि दूरी हो गया कि किसी वस्तु के समय अंतराल के साथ तय की गई दूरी के संपूर्ण, जैसे मान लीजिए कि हमको अपने कोचिंग से बिहार शरीफ या पटना जाना है तो उसके बीच में जो एक समय अंतराल के बीच में जो रास्ता की लंबाई होगी उसे हम क्या कहेंगे? दूरी कहेंगे। जैसे तो ये दूरी हो जाएगा। अब ये साथियों, जैसे उदाहरण के तौर पे आप किसी भी दूरी को ले सकते हैं, किसी दो स्थान के बीच के दूरी को क्या, उसको क्या कह सकते हैं आप? दूरी कहते हैं। यह कहा गया है कि दूरी है जो अदिश राशि है, दूरी अदिश राशि है, क्योंकि इसमें आपको अभी तक ये नहीं समझ में आ रहा है कि सदिश राशि और अदिश राशि किसे कहते हैं, तो पार्ट नंबर टू जो सदिश अदिश राशि का वीडियो है उसे जरूर जाके देखें, तभी आपको अपने आप में समझ में आ जाएगा कि ये सदिश राशि है कि अदिश राशि है। अब आगे है विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट। तो देखो साथ कहा किसी वस्तु की अंतिम स्थिति तथा प्रारंभिक स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। कहा गया है कि ये किसी वस्तु की अंतिम दूरी और अंतिम स्थिति और प्रारंभिक स्थिति के बीच की दूरी को विस्थापन कहते हैं। न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये दोनों है, हमारा दोनों हाथ है, तो ये अंतिम स्थिति और ये प्रारंभिक स्थिति, ये दोनों के बीच में जो दूरी हुई, जो न्यूनतम दूरी हुई, उसे क्या कहते हैं? विस्थापन कहते हैं। तो अगर एक क्या है? सदिश राशि है, यह एक सदिश राशि है। कौन? विस्थापन। विस्थापन सदिश राशि है। अब आगे चलिए चाल, जिसको speed कहते हैं। तो कहा गया कोई वस्तु इकाई समय में जितनी दूरी तय करे उसे चाल कहते हैं। कहा गया कोई वस्तु इकाई समय में जितनी दूरी तय करे उसे चाल कहते हैं। से कोई वस्तु इकाई समय मतलब एक समय में जितनी दूरी तय करे, मतलब जितना समय में जितनी दूरी तय करेगा उसे क्या कहते हैं? चाल कहते हैं। चाल, यह चाल क्या है? एक अदिश राशि है। चाल अदिश राशि है। और साथियों एस आई यूनिट में आपको बताए थे कि चाल का एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है, मीटर प्रति सेकंड होता है, जिसको शॉर्ट में स्मॉल एम ऑब्लिक एस से सूचित करते हैं। ये बटा है, ठीक ना। तो चाल का ऐसे मात्रक क्या हो गया? मीटर प्रति सेकंड। अब अगला है वेग, वेलोसिटी। तो कहा गया है कोई वस्तु इकाई समय में किसी निश्चित दिशा में जितनी दूरी तय करे उसे वेग कहते हैं। क्या कह रहा है? कोई वस्तु कोई वस्तु इकाई समय में किसी निश्चित दिशा में, कह रहा कोई वस्तु इकाई समय में किसी निश्चित दिशा में जितनी दूरी तय करे, जितनी दूरी तय करे उसे क्या कहते हैं? उसे वेग कहते हैं, उसे हम वेग कहते हैं। किसी कोई वस्तु इकाई समय में निश्चित दिशा में जितनी दूरी तय करे उसे वेग कहते हैं। यह एक सदिश राशि है। वेग क्या है? सदिश राशि है। क्यों सदिश राशि वेग है? कि इसमें दिशा और परिमाण दोनों है, क्योंकि कहा गया निश्चित दिशा में, देखिएगा ये लिखा हुआ है निश्चित दिशा में, तो निश्चित दिशा हो गया और परिमाण जो निश्चित दूरी को क्या कहते हैं, परिमाण के रूप में कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, वेग कहते हैं। इसलिए यह एक सदिश राशि है। अब वेग का एसआई मात्रक भी मीटर प्रति सेकंड ही होता है, जो आपका चाल का होता है वही एसआई मात्रक वेग का होता है। तो जैसा कि साथियों आपने देख लिए कि गति, तो पूछ देगा गति किसे कहते हैं, तो आप बता सकते हैं कि यदि किसी वस्तु की स्थिति को किसी स्थिर वस्तु के सापेक्ष समय के साथ बदलते रहती है उसे गति कहते हैं। दूसरा में हो गया आपका दूरी, तो, तो बता सकते हैं कि वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय किए गए रास्ता की संपूर्ण लंबाई को दूरी कहते हैं। दूरी एक अदिश राशि है। अब विस्थापन किसी वस्तु की अंतिम स्थिति तथा प्रारंभिक स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं? आपको विस्थापन कहते हैं। अब है चाल, तो कोई वस्तु की इकाई समय में जितनी दूरी तय करे उसे चाल कहते हैं। चाल क्या है? आपका एक अदिश राशि है और चाल का ऐसा ही मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है। वेग, कोई वस्तु की इकाई समय में किसी निश्चित दिशा में जितनी दूरी तय करे उसे क्या कहते हैं? वेग कहते हैं। वेग एक सदिश राशि है क्योंकि इसमें दिशा और परिमाण दोनों होता है और वेग का ऐसा मात्रक भी मीटर प्रति सेकंड होता है। तो साथियों यही था गति जिसके बारे में मैं आपको बताया हूँ। तो साथियों विज्ञान को समझें, रटने की कोशिश ना करें और उसको अपने तरीके से परिभाषा डिफिनेशन हो उसको बनाने का कोशिश करें। जैसा कि मैं आपको बता दिया हूँ। तो साथियों जो भी नाइन टेंथ में हैं वो भी ये वीडियो को ज़्यादा देखें, क्योंकि एग्ज़ाम जैसे नज़दीक में एग्ज़ाम आने वाला है तो यही सब क्वेश्चन जो कि आपको पूछे जाते हैं कि आपको चाल किसे कहते हैं, विस्थापन किसे कहते हैं। तो साथियों मैं इस तरह से आपको साइंस का हर टॉपिक के ऊपर वीडियो लाते रहूँगा और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके कि हमारे वीडियो को शेयर करते रहें, ताकि हमें भी सपोर्ट मिलेगा और आपको भी फ़ायदा मिलेगा। तो साथियों, अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं
तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। तो साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।